नमस्कार, मैं अर्पित सुमन। आज आप लोगों के लिए जो टॉपिक लेकर आई हूँ वो है preparation the test report and use in enhancing learning. परीक्षण रिपोर्ट की तैयारी एवं अधिगम वृद्धि में प्रयोग। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह से किसी भी टेस्ट को एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है और उसी एडमिनिस्ट्रेशन का जो सबसे अंतिम चरण था वह था टेस्ट रिपोर्ट रेडी करना। तो उसी के अंतर्गत यहाँ पे आज हम लोग ये देखेंगे कि किस तरह से टेस्ट रिपोर्ट को तैयार करने के बाद उसका प्रयोग अधिगम में वृद्धि करने के लिए या लर्निंग को इन्हांस करने के लिए किया जा सकता है। यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है क्योंकि शिक्षक इसके द्वारा ही किसी भी विद्यार्थी के अधिगम को बढ़ा सकता है, उसमें वृद्धि कर सकता है। तो आइए आज के टॉपिक पे हम लोग जाते हैं। परीक्षण प्रयोगकर्ता के लिए परीक्षण प्रशासन रिपोर्ट तैयार करना बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य होता है। यह रिपोर्ट परीक्षण के वास्तविक प्रयोग तथा प्राप्त परिणामों को व्यवस्थित ढंग से प्रस्तुत करती है। शिक्षक इसी रिपोर्ट का अवलोकन करके छात्र को परामर्श व निर्देशन प्रदान करते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि किसी भी परीक्षण प्रयोगकर्ता या शिक्षक के द्वारा जब भी कोई परीक्षण प्रशासित किया जाता है तो उस प्रशासन के बाद रिपोर्ट तैयार करना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि इस रिपोर्ट के आधार पर ही जो परिणाम हमें मिलते हैं उसको व्यवस्थित किया जा सकता है और इस व्यवस्थित रिपोर्ट को देखने के बाद ही कोई शिक्षक किसी भी छात्र को आवश्यकता अनुसार परामर्श और निर्देशन प्रदान कर सकता है। तो मोटे तौर पर यह कहा जा सकता है कि परीक्षण रिपोर्ट जो होता है वह बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। अब हम देखेंगे परीक्षण प्रशासन रिपोर्ट के भाग। परीक्षण प्रशासन रिपोर्ट के मुख्य रूप से तीन भाग हैं। सबसे पहले है भूमिका यानी इंट्रोडक्शन, फिर है परीक्षण अभिकल्प यानी टेस्टिंग डिज़ाइन, फिर है परिणाम यानी कि रिजल्ट। अब हम इन तीनों को एक एक करके आगे स्लाइड्स में देखेंगे कि भूमिका के अंतर्गत किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है, परीक्षण अभिकल्प के अंतर्गत कौन कौन सी बातें आती हैं और परिणाम में क्या लिखा जाता है, आगे के स्लाइड में देखेंगे। टेस्ट रिपोर्ट तैयार करने का सबसे पहला भाग है भूमिका यानी इंट्रोडक्शन। इसके अंतर्गत परीक्षण की पृष्ठभूमि, उद्देश्यों तथा प्रकृति पर प्रकाश डाला जाता है। परीक्षण का प्रयोग किसी न किसी उद्देश्य के तहत किया जाता है। परीक्षण की आवश्यकता क्या है, किस परिस्थिति के कारण परीक्षण के प्रशासन की आवश्यकता महसूस की गई और इस परीक्षण में किन किन चरों का प्रयोग किया जाना है, परीक्षण के स्पष्ट उद्देश्य क्या हैं। इन सारे प्रश्नों के उत्तर भूमिका में प्रस्तुत किए जाते हैं और इसके साथ ही परीक्षण रिपोर्ट की भूमिका में प्रायः निम्नलिखित उपशीर्षकों को भी प्रस्तुत किया जाता है, जिसमें है परीक्षण का दिनांक, दिन व समय अवधि, परीक्षणकर्ता का नाम, योग्यताएँ एवं पदनाम, परीक्षण की संक्षिप्त पृष्ठभूमि, परीक्षण के उद्देश्य तथा समूह का संक्षिप्त विवरण। इस तरह से हमने देखा कि भूमिका के अंतर्गत किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है। इन सारे बातों को ध्यान में रखते हुए किसी भी टेस्ट रिपोर्ट की तैयारी की जाती है। टेस्ट रिपोर्ट तैयार करने का दूसरा भाग है परीक्षण अभिकल्प, यानी कि टेस्टिंग डिज़ाइन। टेस्टिंग डिज़ाइन के अंतर्गत परीक्षण के वास्तविक प्रयोग से संबंधित विभिन्न बातों का वर्णन रहता है और इसके अंतर्गत निम्नलिखित उपशीर्षक भी होते हैं। पहला है परीक्षण सामग्री, दूसरा है परीक्षण का विवरण, तीसरा है परीक्षण प्रशासन की विधि और चौथा है परीक्षण के अंकन की विधि। सबसे पहले देखेंगे परीक्षण सामग्री। परीक्षण सामग्री का तात्पर्य है कि परीक्षण में प्रयोग होने वाली सामग्रियाँ, जिसमें मुख्य रूप से परीक्षण पुस्तिकाएँ, उत्तर पुस्तिकाएँ, अंकन कुंजी, अंकन स्टेंसिल्स, परीक्षण निर्देशिका, प्रोफ़ाइल चार्ट, घड़ी इत्यादि आते हैं। तो सबसे पहले इन सबों की एक सूची तैयार कर ली जाती है। उसके बाद है परीक्षण का विवरण। परीक्षण का विवरण भी संक्षेप में प्रस्तुत किया जाता है, जिसमें प्रश्नों की संख्या, उनके प्रशासन में लगने वाला समय, परीक्षण की प्रकृति, यानी कि परीक्षण सामूहिक लेना है या व्यक्तिगत लेना है, या शाब्दिक लेना है या अशाब्दिक लेना है, प्रशासन तथा अंकन विधि, उसकी विश्वसनीयता तथा वैधता और मानक, इन सब बातों का संक्षिप्त विवरण प्रस्तुत कर लिया जाता है। उसके बाद है परीक्षण प्रशासन की विधि और परीक्षण के अंकन की विधि, यानी कि परीक्षण प्रशासन की विधि के अंतर्गत जिन जिन विधियों को अपनाया जाना है और परीक्षण के अंकन के लिए भी जिन जिन विधियों को अपनाया जाना है, उन सब विधियों का संक्षेप में एक प्रस्तुति प्रस्तुत किया जाता है। तो इस तरह से हमने देखा कि परीक्षण अभिकल्प यानी टेस्टिंग डिज़ाइन के अंतर्गत ये सारे उपशीर्षक आते हैं और ये सारे उपशीर्षक मिल करके किसी भी टेस्टिंग रिपोर्ट में टेस्टिंग डिज़ाइन के लिए मुख्य रूप से अपनी भूमिका को निभाते हैं। टेस्ट रिपोर्ट तैयार करने का अंतिम भाग है परिणाम या रिजल्ट, और इसके अंतर्गत परीक्षण से जो भी अंक प्राप्त होते हैं उनकी व्याख्या की जाती है तथा उसके निष्कर्ष को लिखा जाता है। और इसके अंतर्गत भी तीन उपशीर्षक हैं। सबसे पहला है मूल व परिवर्तित प्राप्तांक तालिका, table of raw and converted scores. उसके बाद है प्राप्तांकों का विश्लेषण व व्याख्या, analysis and interpretation of scores. फिर है निष्कर्ष तथा सुझाव, कंक्लूजन एंड सजेशन।
सबसे पहले हम देखेंगे मूल व परिवर्तित प्राप्तांक तालिका, यानी कि परीक्षण के अंकन से जो भी प्राप्तांक हमें मिलता है उसे तालिका में प्रस्तुत किया जाता है और आवश्यकता पड़ने पर उसे परिवर्तित भी किया जा सकता है। परिवर्तित करने का मतलब है कि हम उसे जेड स्कोर, टी स्कोर इत्यादि सांख्यिकीय विश्लेषण कर सकते हैं। उसके बाद है प्राप्तांकों का विश्लेषण व व्याख्या। पहला उपशीर्षक यानी कि हम तालिका में उसको बैठा लेते हैं, उसके बाद आवश्यकता पड़ने पर हम लेखाचित्र, प्रोफाइल या अन्य सांख्यिकीय विश्लेषण भी इसके साथ कर सकते हैं, यानी कि पाई चार्ट, बार ग्राफ इत्यादि के द्वारा भी हम जो प्राप्तांक है उसे प्रस्तुत कर सकते हैं। इसके अंतर्गत छात्र का आईक्यू भी निकाला जा सकता है, यानी बुद्धि लब्धि भी निकाला जा सकता है। और अंत में है निष्कर्ष तथा सुझाव, यानी कि इसके अंतर्गत व्यक्ति की योग्यता के संबंध में निष्कर्ष निकाला जाता है। मैंने ये बताया कि यहाँ पर आईक्यू यानी बुद्धि लब्धि निकाला जा सकता है और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को पता है कि बुद्धि लब्धि किस तरह से निकाली जाती है, यानी कि इस अंतिम भाग में बुद्धि लब्धि को निकालने के बाद हम यह निष्कर्षता कह सकते हैं कि बालक औसत बुद्धि का है, निम्न बुद्धि का है या उच्च बुद्धि का है। तो इस तरह से जो अंतिम भाग है परिणाम, इसको हम लोगों ने देखा कि इसमें हम लोग किसी भी छात्र के प्रति निष्कर्ष को प्राप्त कर सकते हैं। टेस्ट रिपोर्ट तैयार करने के अंतिम चरण में हमने चर्चा की कि बालकों को जो भी अंक प्राप्त होते हैं या उनसे संबंधित जो भी जानकारी होती है उसे एक तालिका के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। तो यहाँ पर उदाहरण स्वरूप मैंने एक तालिका बनाई है जिसमें एक से चालीस तक संख्या दिया हुआ है और बीच में डॉट डॉट है, क्योंकि ये संभव नहीं है कि चालीस छात्रों को एक साथ यहाँ पर मैं इस स्लाइड में प्रस्तुत कर सकूँ। तो एक उदाहरण ही है जिसमें हम देख सकते हैं कि प्राप्तांक है, वास्तविक आयु है, मानसिक आयु है, बुद्धि लब्धि है और व्याख्या यानी कि निष्कर्ष है। हम यहाँ देख रहे हैं कि प्राप्तांक यानी कि छात्र के द्वारा जो भी अंक प्राप्त किया गया है उसे प्राप्तांक है। वास्तविक आयु यानी कि बर्थ एज और मानसिक आयु, इसे हम एक चार्ट के द्वारा निकालते हैं। ये एक चार्ट होता है जिसमें हम लोग देखते हैं कि उम्र के अनुसार, उनकी वास्तविक उम्र के अनुसार उसका मानसिक स्तर कितना है और इस आधार पर हम लोग मानसिक आयु निकालते हैं। फिर बुद्धि लब्धि है। बुद्धि लब्धि के बारे में मैंने बोला था आप लोगों को कि आप लोग इसके बारे में जानते ही होंगे। इसका एक सूत्र होता है जिसके द्वारा बुद्धि लब्धि निकाली जाती है और वो सूत्र होता है मानसिक आयु डिवाइडेड बाय वास्तविक आयु गुना सौ। और इस सूत्र में बैठा करके सारे मान को हम लोग किसी भी व्यक्ति का बुद्धि लब्धि निकाल सकते हैं। तो इस चार्ट में हम लोग ये देख रहे हैं कि यहाँ पर प्रत्येक बालक का पूरा डिटेल दिया हुआ है, पूरा विस्तृत जानकारी दी हुई है और इसके आधार पर हमें एक डेटा मिल रहा है कि कौन बालक निम्न बुद्धि का है, कौन बालक औसत बुद्धि का है, कौन बालक श्रेष्ठ बुद्धि का है। और इसकी चर्चा हम लोगों ने शुरू में ही की थी कि ये जो टेस्ट रिपोर्ट होता है, इसके द्वारा जो भी हमें परिणाम मिलते हैं वो बहुत ही व्यवस्थित ढंग से प्रस्तुत किया जाता है और जिसको देख करके कोई भी शिक्षक या कोई भी परामर्शदाता किसी भी स्टूडेंट को आवश्यकता अनुसार परामर्श और निर्देशन प्रदान कर सकता है। और हमारा आज का टॉपिक भी वही है कि टेस्ट रिपोर्ट और इस टेस्ट रिपोर्ट के द्वारा किसी भी लर्नर के लर्निंग को कैसे हम लोग इन्हांस कर सकते हैं, यानी कि उसको बढ़ा सकते हैं। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को इस उदाहरण से यह स्पष्ट हो गया होगा। परीक्षण निर्माण के रिपोर्ट को प्रस्तुत पदों के आधार पर तैयार किया जाता है। पिछले स्लाइड्स में हमने देखा कि परीक्षण निर्माण के रिपोर्ट को मुख्य रूप से तीन पदों के आधार पर तैयार किया जाता है और अंतिम पद में एक सारणी बनाई जाती है और उस सारणी के आधार पर किसी भी छात्र की निम्न बुद्धि, उच्च बुद्धि या औसत बुद्धि उसको दर्शाया जाता है और उस सारणी का अवलोकन करके हम किसी भी छात्र के अधिगम में वृद्धि करने में उसकी सहायता कर सकते हैं। तो इस तरह से यह स्पष्ट है, यह क्लियर है कि किसी भी परीक्षण रिपोर्ट के द्वारा किसी भी छात्र को या अधिगमकर्ता को उसकी आवश्यकता के अनुसार उसके अधिगम की वृद्धि करने में कोई भी शिक्षक सहायता पहुँचा सकता है। मुझे उम्मीद है कि आज का जो ये टॉपिक है आप लोगों को अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, धन्यवाद।